प्यारे दोस्तों नमस्कार, vet Guru Radhe चैनल पर आपका बहुत स्वागत है। ये pyometra का केस है। देखिए pyometra का मतलब है यूट्रस में पस का बनना, पस इन द यूट्रस। तो देखिए आराम से थोड़ा नजदीक लाके दिखा भाई। तो दोस्तों ये देखिए पूरी पस गिरी हुई है यहाँ नीचे, यूट्रस से निकली है पस। तो दोस्तों इस तरह से ये हमने यूट्रस में कैथेटर पास कर दिया दोस्तों। ये देखिए इस कैथेटर से भी मवाद आ रही है। तो ये जो कैथेटर है ये देखिए, और वैसे भी आ रही दोस्तों। तो कैथेटर हमने ये यूट्रस में पास कर दिया, देखो आ रही मवाद, ये देखिए ये देखिए ये देखिए खूब आ रही, ये देखिए खूब आ रही, ये लीजिए। तो दोस्तों काफी पस बन गई है। इसका देखिए हम कैसे इलाज करेंगे और बहुत जल्दी आराम आएगा। दोस्तों हमने तो इस तरह से हमने कैथेटर लगा दिया दोस्तों इसके यूट्रस में। तो दोस्तों ये है नॉर्मल सलाइन, नॉर्मल सलाइन लगाएंगे हम इसको। देखिए इंट्रा यूटेराइन। तो दोस्तों देखिए नॉर्मल सलाइन जा रहा है इंट्रा यूटेराइन, लेकिन ये सिर्फ नॉर्मल सलाइन ही नहीं, इसमें देखिए ये ल्यूगोल्स आयोडीन है। ये ल्यूगोल्स आयोडीन बनाते कैसे हैं हम बहुत बार वीडियोज में बता चुके हैं। तो ये देखिए दोस्तों ल्यूगोल्स आयोडीन हमने डाल दिया है। तो लगभग 15 एम एल ल्यूगोल्स आयोडीन हमने इस एनएस में डाल दिया है। तो नॉर्मल सलाइन में ये डाला हुआ है ल्यूगोल्स आयोडीन, ये पूरा यूट्रस में जा रहा है दोस्तों। तो इस प्रकार ये क्रिया हम करते हैं 3 से 5 दिन तक। तो इससे पूरा यूट्रस क्या होगा, जो ड्रेनेज आउट होगा, ड्रेन आउट होगा, इसमें जो भी पस है पूरा का पूरा फ्लशिंग होके साफ हो जाएगा इस नॉर्मल सलाइन में, इस ल्यूगोल्स आयोडीन के द्वारा। तो जितने प्रकार के बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ या जो भी इन्फेक्शन है, पायोजेनिक ऑर्गेनिजम्स है और विद पस है, सारा का सारा बाहर आएगा।
और दोस्तों साथ में ये है क्लोप्रोस्टेनॉल सोडियम टू एम एल। ये ल्यूटियोलाइटिक एक्शन होता है, कार्पस ल्यूटियम को रिग्रेस करता है, उससे प्रोजेस्ट्रॉन डाउन होता है और प्रोजेस्ट्रॉन जैसे डाउन होता है तो ईस्ट्रोजन बढ़ता है, तो जननांगों में रक्त संचार बढ़ता है, यूट्रस टोनिक होता है। तो यूट्राइन टोनिसिटी जितनी ज्यादा होगी उस समय पस उतना ही बाहर निकलेगा और यूट्रस अपनी नॉर्मल स्थिति को आएगा और ठीक होगा। और दूसरा यूट्रस में कॉन्ट्रेक्शन भी कराता है, ये ल्यूटियोलाइटिक तो है ही, यूट्रस में कॉन्ट्रेक्शन भी कराता है दोस्तों, जैसे ऑक्सीटोसिन और अर्गोमेट्रिन से होते हैं वैसे कॉन्ट्रेक्शन भी कराता है। इस प्रकार दो प्रॉपर्टी होगी, ल्यूटियोलाइटिक और यूटेराइन कॉन्ट्रैक्टर यानी एक्बोलिक्स। तो ये हम ये लगाते हैं दोस्तों इंट्रामस्कुलर रूट से, ये लो, तो इंट्रामस्कुलर रूट से लगा दिया क्लोप्रोस्टेनॉल सोडियम। और दोस्तों ये देखिए, ये है vitamin A D three E, यानी vitamin A retinol, vitamin D यानी कोलिकैल्सीफेरोल और विटामिन ई यानी टोकोफेरोल। ये तीनों का कॉम्बिनेशन है। ये फैट सोल्यूबल विटामिन हैं, तीनों ही वसा में घुलनशील विटामिन हैं, विटामिन ए, डी थ्री और ई, और तीनों ही बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाते हैं दोस्तों। तो इम्यूनिटी बढ़ाएंगे और चमड़ी के स्वास्थ्य के लिए हमेशा ठीक है, क्योंकि इसकी चमड़ी भी देखिए खुरदरी रूखी सूखी सी हो रही है, और नीचे आप जब देखेंगे थोड़ा इसके वेंट्रल बेली रीजन में थोड़ी सूखी मोटी त्वचा और पपड़ीदार त्वचा हो चुकी हो चुकी है। तो दोस्तों ये विटामिन ए डेफिशिएंसी के लक्षण भी है और विटामिन ए इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। और यूट्रस में जो पस बना है, जो आंतरिक दीवार है वो भी डैमेज हुई है, खराब हुई है, तो वहां पर दोस्तों इसकी वापस से उसको बनाएगा, स्वस्थ करेगा। तो यूट्रस की जो अंदर वाली दीवार है उसको भी स्वस्थ बनाता है विटामिन ए और विटामिन ई दोनों। तो इसमें ए, डी और ई तीनों है, तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन यूट्रस की आंतरिक परत को भी मजबूत बनाएगा, उसे स्वस्थ करेगा और इसकी चमड़ी को भी ठीक करेगा। ये लग गया तो इसको उतार देते हैं दोस्तों, ये लो, और ये इंजेक्शन अपन लगा देते हैं इसको इंट्रामस्कुलर रूट से। तो इस प्रकार से दोस्तों ये हम तीन से पांच दिन तक करते हैं तो इस pyometra का इलाज हो जाएगा आसानी से ही। बने रहिए हमारे चैनल में, बहुत अच्छी अच्छी जानकारियां आपको हम देते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।